तमाम इसी के लोगों को मेरा सलाम, welcome back to another video. कैसे तुम सारे के सारे? तो आज़ाद भाई पहचाना है, वही हूँ मैं, वही पहले वाला। तो कुछ दिन पहले हमारे मोहतरम बड़े भाई आज़ाद भाई ने अपने चैनल पे एक वीडियो अपलोड की। उस वीडियो की तरफ जाने से पहले मैं तुम लोगों को कहना चाहता हूँ कि देखो, आज़ाद भाई ने एक टॉपिक है, ठीक है, उसके ऊपर अपना ओपिनियन दिया। जितना हक आज़ाद भाई को है उतना ही हक मुझे भी है अपना ओपिनियन देने का। इसी तरीके से उतना ही हक तुम लोगों को भी है कमेंट सेक्शन के अंदर अपना ओपिनियन देने का, ठीक है। तो जैसे आज़ाद भाई अपना ओपिनियन दे सकते हैं वैसे मैं भी दे सकता हूँ। तो ये बात मैं इस वजह से कर रहा हूँ कि तुम लोग इसको ऐसे ना देखो,
Thugs versus Azad Chaiwala.
एक टॉपिक के ऊपर दो लोग डिफरेंट ओपिनियन रख सकते हैं, ठीक है, और ये चीज ओके है। तो मैंने कहा ये चीज मैं क्लियर करता हूँ। तो अब हम आते हैं वीडियो की तरफ। तो आजाद भाई ने ये वीडियो अपलोड की, अपनी बेटी को यूनिवर्सिटी ना भेजो। टू बी ऑनेस्ट, इतनी डम चीज मैं आजाद, मोहतरम आजाद भाई से बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था। एक ऐसे कंट्री के अंदर जहां पे पहले ही इतना ज्यादा गैप है मेल लिटरेसी रेट में और फीमेल लिटरेसी रेट में, वहां पे आप इस तरह की वीडियोस बना रहे हो, जबकि आपको पता है कि आपके इतने मिलियन सब्सक्राइबर हैं, आपको इतने लोग देखते हैं। तो बात को आगे बढ़ाने से पहले मैं आप लोगों के साथ थोड़े से स्टैट्स शेयर करना चाहूंगा, ठीक है। According to Tribune, as of 2022 the male literacy rate stands at 70%, while the female literacy rate lags behind at 48%. 40 किधर 70% और किधर 48%. According to the population and housing census, the overall gross enrollment rate for the country is 78%. The males dominating this percentage at 94%. The fact that the male literacy rate remains high even in rural areas 63% compared to females 36% underscores the persistent gender disparity in educational access. ऐसी जगह के ऊपर आप इतने मिलियन सब्सक्राइबर लेके इतनी डम चीज कैसे कह सकते हो?
अस्सलाम वालेकुम। माँ बाप, मैं आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड बात कहता हूँ, आप अपनी बेटी को, बेटे भी अपनी जगह, लेकिन बेटियां ज़्यादा।
मुझे तो ये बात समझ नहीं आई कि जो भी इसके अंदर पॉइंट होने वाला है वीडियो के अंदर वो हम देखते हैं आगे चल के, बट बेटियां ही क्यों, इत, उन पे इतना जोर क्यों दिया जा रहा है? I don't know ऐसा क्या आजाद भाई ने देख लिया है। हम चल के वीडियो की तरफ देखते हैं आगे।
यूनिवर्सिटी जिसमें आपने सोचा ना कि मैं आपको आला तालीम दिलवाता हूँ, उसके अंदर दाखिल करने से पहले ना, ये खसमों का यूट्यूब है, वहाँ पे जाना, यूनिवर्सिटी का नाम लिखना and then put in the word university का नाम, proposal, dance, scandal, leaked video, atheism, girls hostel, date scene, farewell party, qawwali night, मुशायरा डाल के ना देखना, और फिर मुझे बताना कि आपका ज़मीर, अगर आपकी में कोई इज्जत है कतरा भर भी, तो आप अपनी बेटियों को वहाँ जाने देंगे?
तो इसका मतलब ये हुआ कि इज्जतदार लोग तो अपनी बेटियों को यूनिवर्सिटी नहीं भेजते। सबसे पहले हम इस चीज़ के ऊपर आ जाते हैं। फॉर एग्जांपल हम एक एक चीज़ उठा लेते हैं, इसमें से लीक्ड वीडियोस उठा लेते हैं। यूनिवर्सिटी का नाम लिखा, लीक्ड वीडियो आगे लिखा और हमें एक वीडियो मिलती है। आप ये कह रहे हो कि उन दो लोगों की वजह से, ठीक है, जिनकी वीडियो सामने आई, आप अपने बच्चों को, खासतौर पर अपनी बेटी को आप यूनिवर्सिटी ही नहीं भेज रहे। वो दो लोग, आपको नहीं पता वो दो लोग कहाँ से आए हैं, आपको नहीं पता वो कैसे माहौल में बड़े हुए हैं, आपको नहीं पता कि उनकी क्या तरबियत है, लेकिन आपने ये डिसाइड किया कि मैं यूट्यूब पे लिखूंगा यूनिवर्सिटी का नाम, आगे लिखूंगा लीक वीडियोस, वो वीडियो देखूंगा और मैं अपनी बेटी को घर बिठा लूंगा। मतलब बेसिकली आप उन दो लोगों की सजा अपनी बेटी को दे रहे हो। क्यों भाई? यहाँ पे तो ये होता है कि यूनिवर्सिटीज की वीडियोस आपको मिल जाती हैं, ऐसे तो मदरसा लिखो, आपको क्या लगता है आपको वीडियोस नहीं मिलेंगी? वो तो एक और चीज़ ऐड हो जाती है उसके अंदर, हर मदरसे में नहीं, लेकिन बहुत सारी जगहों पे इस तरह की चीजें होती हैं। अब इस सब के अंदर कसूर किसका है? अगर आपके बच्चे हैं ना तो चेक एंड बैलेंस भी आपने रखना है। आपके बच्चे कहीं जा रहे हैं, चाहे वो मदरसे में जा रहे हैं, चाहे वो यूनिवर्सिटी में जा रहे हैं, आपने देखना है, आपने उन पर चेक एंड बैलेंस रखना है। बाहर की दुनिया को कोई मतलब नहीं है उससे, आपके बच्चों से कोई मतलब नहीं है किसी को।
इस दौर में अगर आपकी बेटा आपकी बेटी डेटिंग नहीं करते तो वो वो ना कोई खलाई मखलूक है।
और ऐसा होता है मोस्टली यूनिवर्सिटीज़ में कि जब यहाँ पे आते हैं लड़के लड़कियाँ तो वो इसमें डेटिंग वाले सीन में पड़ जाते हैं और ये वो सारा कुछ। और वैसे भी जिन्होंने ये सब कुछ करना होता है ना, वो कॉलेजेस में भी कर रहे होते हैं, वो स्कूल्स में भी, स्कूल से ही शुरू हो जाता है। तो इस तरह आप फिर कॉलेज भी ना भेजो, फिर आप इस तरह स्कूल भी ना भेजो। और ये चीज़ें ना वैसे डिपेंड भी करती हैं कि आप एक कैसे बैकग्राउंड से आ रहे हो। फॉर एग्जाम्पल अगर आप स्कूल्स, ट्यूशन्स, कॉलेज इस तरह की उसमें पढ़ते हुए आ रहे हो, आपको इन चीज़ों से कोई खास फर्क नहीं पड़ता यूनिवर्सिटी लाइफ में भी आके। लेकिन अगर आप आ रहे हो तरसे हुए बैकग्राउंड से आ रहे हो, ठीक है, तरसे हुए बैकग्राउंड से मेरा मतलब क्या है कि आपने ना स्कूल में कभी लड़की देखी, ना आपने कभी ट्यूशन में लड़की देखी, ना आपने कभी कॉलेज में लड़की देखी। यूनिवर्सिटी में जैसे ही आप आते हो तो वो ये सारी चीजें वहां बैरियर्स खत्म हो जाते हैं मोस्टली यूनिवर्सिटीज में। अब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, ये मेरे पे डिपेंड करता है कि मैं यूनिवर्सिटी में क्या कर रहा हूँ, या मैं बगैरतियों की तरफ लग गया हूँ या मैं पढ़ रहा हूँ। मान लिया मैंने। तो आप इन बगैरती के अड्डों पे करने क्या जाते हो मुझे ये बताओ। आप क्यों फिर मुंह उठा के चले जाते हो? पहले सारी यूनिवर्सिटीज को गालियां देते रहे, फिर वहीं यूनिवर्सिटीज में चले गए, अब फिर बगैरती का अड्डा बन गए। या तो अगर जाना है वहां पे तो फिर इतना पानी भी रखो कि वहां पे खड़े होके बोलो कि भाई आप ये जो सारे बैठे हो ना, आप ये जो सारे प्रोफेसर, आप बगैरती के अड्डे के प्रोफेसर हो, और ये जो सारे जितने बच्चे बैठे हैं आप सब ये बगैरती फैला रहे हो यहाँ पे।
Have to imitate everything, farewell party,
farewell से तो मेरा नहीं ख्याल कोई मसला हो सकता है आपको।
Valentine's Day.
हाँ, अगर ये हो रहा है यूनिवर्सिटी में गलत है, बिल्कुल गलत है, नहीं होना चाहिए। अब अगर वैलेंटाइंस डे मनाया भी जा रहा है तो ऑफिशियल तरीके से कोई यूनिवर्सिटी ने तो नहीं बोला कि भाई आज 14 फेब है तो बच्चों आज पढ़ाई नहीं होगी, आज सब प्यार का दिन मनाओ। यूनिवर्सिटी वाले खुद तो नहीं बोल रहे, बच्चे खुद ही लगे हुए ना अपना आपस में, तो ये किसकी गलती है?
मुझे खुद एक बच्चे ने कन्फेस किया, आज़ाद भाई मैं क्लास तो जाता ही नहीं हूँ, मैं तो, तो आपको पता ही नहीं उधर क्या होता है। तो मैंने कहा इसलिए तो मैं कहता हूँ ना, ये
आज़ाद भाई मैं जाता ही नहीं हूँ, आपको पता ही नहीं क्या। तो इसमें गलती किसकी है? उस बच्चे की गलती है ना। अगर वो बच्चा यूनी में जाके नहीं पढ़ रहा, गैरतियां कर रहा है, तो इसमें उस बच्चे की गलती है और किसी की गलती नहीं है।
अम्मी अब्बू की पेड पार्टी है, इससे बेहतर है डायरेक्टली आप ना दुबई के नाइट क्लब्स में भेज दें या थाईलैंड भेज दें।
भेज दें तो क्या ही बात हो जाएगी। मैं बात करता हूँ <laughs> मतलब यूनिवर्सिटी की लाइफ को आज़ाद भाई कंपेयर करें दुबई की नाइट लाइफ या थाईलैंड उस जगह से, तो बेसिकली हम इजीली समझ सकते हैं कि आज़ाद भाई क्या कहना चाह रहे हैं यहाँ पे। मुझे नहीं समझ आ रही कि आज़ाद भाई ने क्या समझा हुआ है यूनिवर्सिटी को। मेरे ख्याल से इन्होंने तो लफ्ज़ यूज़ करना नहीं चाहिए, लेकिन कोठा ही समझ लिया यूनिवर्सिटी को। <laughs> आप जाके इंजीनियरिंग वाले कैंपस में जाओ, उनको देखो तरसे हुए लोगों को, जिनको कुछ नहीं मिल रहा। ये वो दूसरे होते हैं, ये बीबीए वाले, ये आर्ट्स वाले, ये ये हरकतें कुछ ना कुछ सबकी नहीं, कुछ ना कुछ वहां पे होती हैं। मैं भी कंप्यूटर इंजीनियरिंग में ही था, ठीक है, तो ये फ्रेंडली फायर है
कि आप नंबर वन फंडर्स हो इस बे, बेगैरती के, नंबर वन फंडर्स आप हैं। अगर वो कराने वाले हैं ना तो आप फंडिंग करने वाले हैं।
मतलब कि अगर कोई बाप अपनी बेटी को यूनिवर्सिटी भेज रहा है अच्छी एजुकेशन हासिल करने के लिए, तो वो बेसिकली अच्छी एजुकेशन के लिए नहीं भेज रहा, वो फंड वो फंडिंग कर रहा है इन बेगैरतों को, इन बेगैरती के अड्डों पे अपनी बेटी को वहाँ भेज के। बहुत बड़ी स्टेटमेंट है ये, जितनी बड़ी स्टेटमेंट है उतनी ही डम स्टेटमेंट है बाय the way. देखो ज़ाहिर सी बात है, ऐसा तो नहीं है कि आप मुँह उठाओ और किसी भी यूनिवर्सिटी में जाके दाखिल करवा दो। आप ज़ाहिर सी बात है एज अ स्टूडेंट या एज अ पेरेंट जो भी आप आप यूनिवर्सिटी को पहले देखो, वहाँ पे एजुकेशन वाइज क्या सीन है, वहाँ से जो पढ़ के निकल रहे हैं उनका क्या सीन है, वहाँ का माहौल कैसा है यूनिवर्सिटी का, इस तरह की सारी चीज़ें देखो। अगर आपका दिल मानता है तो आप करा दो, नहीं तो किसी और यूनिवर्सिटी में करवा दो। टू बी ऑनेस्ट मैं इस चीज़ में ज़्यादा इंटरेस्टेड हूँ कि आगे आज़ाद भाई इसका क्या सोल्यूशन क्या देते हैं। एक अगर तो उनका सिर्फ यही सोल्यूशन है कि बेटी को ही ना भेजो, फिर तो मेरा नहीं ख्याल कि इतना इतने डम हो सकते हैं आज़ाद भाई, मे भी आगे कोई सोल्यूशन दे।
इस दौर का सही सियाना मर्द ना wouldn't really marry any of these girls. अगर मैंने आपको प्रॉब्लम बताई है तो सोल्यूशन मैं अरसे से बता रहा हूँ।
ओह, सोल्यूशन आने लगा है।
बेटों को बेटियों को शॉर्ट ट्रैक एजुकेशन पे भेजें।
लेकिन आज़ाद भाई हमने तो सबसे सुना है कि शॉर्टकट्स मत लो, ये ये क्या बात कर रहे हैं आप? ये तो आप टोटली ऑपोजिट बात कर रहे हैं। ओके, शॉर्टकट मतलब शॉर्ट टर्म कोर्सेज वगैरह, तो ये कोर्सेज कौन बेचता है? ओ, ये तो आप ही बेचते हैं। तो मतलब ये जो इतना घुमाया है एंड में किसके ऊपर लेके आने के लिए, कोर्सेज ले लो। हाँ ये हमारे कोर्सेज हैं, लेकिन मैं कह नहीं रहा कि यही करो, मतलब करना चाहो तो ये हमारे कोर्सेज हैं, कर लो, लेकिन मैं जोर नहीं दे रहा कि कोई तुम यही वाले कोर्सेज करो, तुम कहीं और से भी कर सकते हो। लेकिन हमारे कोर्सेज जिन्होंने किया ना वो बहुत कमा रहे हैं। हाँ लेकिन मैं फिर भी कह नहीं, ये आजाद भाई का ना बेसिकली कोई प्रॉब्लम ढूंढो, कोई भी प्रॉब्लम ढूंढ ली प्रॉब्लम, उसको ऐसे घुमाओ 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 घुमाओ, उसका सोल्यूशन क्या निकलेगा एंड में? कोर्सेज कर लो। और हमने बड़े कोर्सेज बनाए हुए हैं, ये डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट दी हुई है, जाओ कर लो।
यूट्यूब जितनी बेगैरती दिखाता है साथ साथ आपको फ्री चीज़ें भी सिखाता है।
एग्जैक्टली यही मेरा पॉइंट है। यूट्यूब पे आज़ाद भाई ने क्या बोला, जितनी बेगैरती है उतनी अच्छी चीजें भी सिखाता है। फॉर एग्जांपल ये फोन है, ठीक है, अब मेरा मेरे पे डिपेंड करता है कि मैं इसको यूज करते हुए अच्छी चीजें सीखता हूँ या बेगैरतियों की तरफ निकल जाता हूँ। इसी तरह पूरा इंटरनेट है, अच्छी चीजें सीखता हूँ या बेगैरती की तरफ निकल जाता हूँ। इसी तरीके से यूनिवर्सिटीज है, मैं वहां पढ़ता हूँ या मैं बेगैरती की तरफ निकल जाता हूँ। एंड में जिम्मेदार कौन है? मैं। मैं खुद क्या करता हूँ इससे, मैं क्या सीखता हूँ, मैं जिम्मेदार हूँ। यूनिवर्सिटी में अगर लाखों बच्चे पढ़ रहे हैं, दो बच्चों ने कोई गलत चीज कर दी, बैन कर दो यूनिवर्सिटीज को। अच्छा यहाँ पे मैं एक चीज दोबारा से रिपीट कर दूं कि कोई गलत मत ले इस बात को, यूनिवर्सिटीज में गलत चीजें होती हैं, मैं ये नहीं कह रहा कि हमारी यूनिवर्सिटीज बड़ी पाक शफाफ और ये वो सब कुछ है, गलत चीजें होती हैं, बट आप उसका ये सोल्यूशन नहीं दे सकते कि आप अपनी बेटी को यूनिवर्सिटी ना भेजो।
हम लोगों ने 50 प्लस कोर्सें वहाँ पे डाली हुई हैं जो आपको डॉक्टर से ज़्यादा कमाने का सिखा देती हैं within a month, within two months.
मैं ये आज़ाद भाई छोड़ने के लिए तैयार हूँ, यूट्यूब के दोनों चैनल मैं डिलीट कर दूंगा, अपने अपनी मर्जी से बताएं। मैं कोई एक कोर्स करता हूँ, थर्टी फर्स्ट डे पे अगर मैं डॉक्टर से ज्यादा ना कमा, चलो सिक्सटी डेज के लेते हैं, सिक्सटी फर्स्ट डे पे अगर मैं डॉक्टर से ज्यादा ना कमा रहा हुआ तो क्या, देन व्हाट? कोई बात है करने वाली? एक कोर्स नहीं, आपके मैं सारे कोर्स भी कर लूँ ना एक साथ, तब भी मैं सिक्सटी फर्स्ट डे पे इतने नहीं कमा सकता जितने डॉक्टर कमा रहे हैं। और बाय द वे ये जो आपकी कोर्सें हैं ना, मैं तुम लोगों के साथ एक स्टोरी शेयर करना चाहता हूँ। बेसिकली ना कुछ देर पहले, कुछ मंथ्स पहले मुझे ना एक कीड़ा लड़ा कि मैं ना नाइन टू फाइव जॉब करके देखता हूँ। तो मैं गया एक जगह पे, वहां पे उन्हें ये पता था मैं यूट्यूबर हूँ, बट उन्हें इस वो ना वीडियोस देखते थे, जाहिर सी बात है वो कंपनी चला रहे हैं, वो वीडियोस तो नहीं बैठ के देख रहे होंगे। तो उन लोग उन लोगों ने ऐसे बैठे बैठे वहाँ पे जो हायरिंग करते थे और वो जो सारा उनका था बेसिकली, उन्होंने बताया कि काम के लोग नहीं मिलते आजकल। तो मैंने कहा यार आप आपके तो पास ही है ये azad chaiwala का इंस्टीट्यूट, वहाँ पे तो इतने सारे लोग हैं। कहते मैं आप क्या, उन्होंने लफ्ज़ तो कोई और यूज़ किया था लेकिन मैं वो यहाँ लूंगा नहीं। कहते वहाँ से ऐसे ऐसे बच्चे आते हैं, as a video editor apply करते हैं हमारे पास, as a graphic designer apply करते हैं हमारे पास, ए बी सी नहीं आती उन्हें, वो यहाँ आते हैं, वहां से कोर्स करके यहाँ आते हैं, फिर हम उन्हें खुद कोर्स कराते हैं, खुद उन्हें सिखाते हैं, उसके बाद हम हायर। तो आपकी इन कोर्सें जो हैं, ये आपकी कोर्सें, इनका फायदा क्या है? मैंने कहा थोड़ा रियलिटी चेक भी दे दूं ना एक। ऑफ कोर्स वन परसेंट टू परसेंट ऐसे केस भी होते हैं कि यार मतलब इतने बच्चों ने की और एक बच्चा कोई बीच में से क्लिक कर गया और वो बहुत अच्छा उसका किस्मत थी और वो चल गया, लेकिन फिर वो एक स्टोरी ना बेच के आगे जो हजार पाँच सौ हजार लोगों का जो चूना लगाना है, ये होता है सारा बिजनेस।
आपके बच्चे ना बालग हैं, इनके अंदर ना अल्लाह ने एक ज़रूरत डाली हुई है, और आप क्या करते हैं, जुल्म जो उन पे कर रहे हैं, आप उनको कहते हैं कि इसका बजाय कि जो हलाल तरीका है टू एग्जर्ट दिस एनर्जी, आप उनको बंद करते हैं, आप उनको मजबूर करते हैं बेगैरती करने में।
तो अब इसके लिए जिम्मेदार कौन है? यूनिवर्सिटी तो जिम्मेदार नहीं हुई ना, जिम्मेदार कौन हुआ? माँ बाप हुए जिम्मेदार।
छः छः सात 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 साल फिर वो जब वहां से निकलते हैं, कौन जॉबें दे रहा है उनको, किसको चाहिए ये फजूल डिग्रियां?
उन्हें तो फिर भी कुछ ना कुछ परसेंटेज को जॉबें मिल जाती हैं, जो आपसे बच्चे <laughs> करके निकले ना उनको जॉबें नहीं मिल रही अनफॉर्चुनेटली।
It's, it's, it's like literally आप बड़े हैं इसलिए मैं ना I, I, I can't use any harsher words.
भाई ये तो धमकियां देने पे आप बड़े हैं इसलिए मैं कोई हार्श वर्ड यूज नहीं कर रहा, बड़े हैं आप बस इसलिए छोड़ रहा हूं मैं आपको, वरना
ये इश्की मशूकी में लड़के ना अक्सर आप लड़कों को ना जिम्मेदार नहीं ठहराते, बट मैं जब अपने बच्चे पाल रहा हूँ मैं लड़कों और लड़कियों को बराबर रखता हूँ।
तो यही तो मेरा पॉइंट था शुरू से कि अगर कुछ भी गलत हो रहा है तो आप दोनों को इक्वल जिम्मेदार ठहराओ।
पोस्ट जब लड़कियां भी बैठी होती है ना, अच्छा आपका बॉयफ्रेंड है, और ये कुत्ते के बच्चे इनको हौसला कैसे आया टू से कि आपका बॉयफ्रेंड है इन द ब्लडी।
<coughs> कोई मुझे कुछ कह रहा था <coughs> पिछली वीडियो में कि ये कैसे कैसे लफ्ज इस्तेमाल कर रहे हो, ये है वो है।
और ये कुत्ते के बच्चे, इनको हौसला कैसे आया? कुछ लड़कियों का एक ने तो इंतजार किया अब्बा मरेगा तो जहां पे वो नहीं कहते थे शादी करनी उधर, बिकॉज वो दोनों यूनिवर्सिटी में मिले थे।
यार अब ये तो उस लड़के या लड़की की इतनी बेगैरती है ना कि कि वो वेट करें कि भाई अब्बा मरेगा तो मैं वहां जाके शादी करूंगा। मतलब ये तो बेगैरती का एक नेक्स्ट लेवल है ना कि वो कहाँ मिले थे यूनिवर्सिटी में। और यार यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी एक जगह है जहाँ पे आप जाके पढ़ते हो, ठीक। अब फॉर एग्जाम्पल तुम्हें इसकी एग्जाम्पल देता हूँ। एक मैं मैं लाहौर मॉडल टाउन में रहता था, वहाँ पे जो मॉडल टाउन पार्क है, आई डोंट नो तुम में से कितने लोगों को पता है, वहाँ पे मैं डेली, मैं साल डेढ़ साल या साल डेढ़ साल वहाँ रहा हूँ, तो मैं वहाँ पे डेली जाता था वॉक करने, ठीक है। सुबह भी गया हूँ, दोपहर को भी गया हूँ, रात में भी गया हूँ, ठीक है, डिफरेंट टाइम्स पे। मुझे वहां पता है कि वहां पे कितनी डेटिंग होती है। गवर्नमेंट ने वो पार्क बना दिया, अब ये आपके ऊपर है कि आपने उसको कैसे फायदा उठाना है।
नहीं है यार, वो जमाना गया, बच्ची का रिश्ता नहीं होगा अगर पढ़ी लिखी नहीं है।
व्हाट? क्या बोला है मैंने? सही सुना है क्या? एक सेकंड, एक सेकंड।
नहीं है यार, वो जमाना गया, बच्ची का रिश्ता नहीं होगा अगर पढ़ी लिखी नहीं है।
बेशक कुछ लोग इसी सोच से अपनी बेटियों को पढ़ा रहे हैं कि यार आगे रिश्ता करना है, बेशक सोच गलत है, लेकिन फिर भी जिस जिस भी सोच से पढ़ा रहे हैं एटलीस्ट पढ़ा तो रहे हैं ना यार। आप उस आप उससे भी आपको मसला है कि यार वो जमाना चला गया कि बेटियों को, यार मैं क्या बोलूं, ये, ये तो वही बात होगी कि भाई बस दीवार में सर मारते रहो बैठ के।
मैं जाहिल हूँ।
यस,
मैनी पीपल, आपने बस ज़्यादा ही उठा लिया ये बेरा एजुकेशन का, आप दुनिया के सबसे ज़्यादा तालीम याफ्ता हो गए हैं।
क्या बातें कर रहा है बंदा, बाहर में गई एजुकेशन। पहले आके शॉर्ट टर्म की तरफ आ जाओ, अब एंड में आ गए तो वीडियो के वही कि आप लोगों ने बड़ा बेड़ा उठा लिया मॉडर्न बनने का, बड़ा बेड़ा उठा लिया पढ़ाई लिखाई का। जैसे जैसे वीडियो आगे बढ़ रही है ये तो एक्सट्रीम की तरफ जाते जा रहे हैं आजाद भाई,
मैं मैं यूके को देख के आया हूँ, वो मिसेस फलानी पता नहीं पता नहीं क्या नाम है उसका, उसके पांच बच्चे थे पांच मर्दों से।
तो इसलिए आप यूके छोड़ के आ गए। अब यहाँ पे क्या किया आजाद भाई ने कि बेसिकली उस लड़की की वजह से आजाद भाई ने पूरे यूके को ही जज कर लिया। और यही आजाद भाई इस केस के अंदर भी कर रहे हैं। बेसिकली चंद वाकयात देखे, इंसिडेंट्स देखे, कुछ वीडियोस देखी, वो तो सबको कर लिया कि भाई ये सबके सब भी बेगैरत है, सब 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 यहाँ पे यही करने आते हैं यूनिवर्सिटी में। भाई मैं पढ़ा हूँ कॉमसेट्स यूनिवर्सिटी में, मैं गया हूँ कॉमसेट्स यूनिवर्सिटी में, वहाँ पे मैं देखता था कि भाई कोई मेरे पे कोई वो पूछताछ नहीं है, मैं बेशक क्लास लेने जाऊँ ना लेने जाऊँ कोई नहीं पूछने वाला, चाहे मैं कैफे में बैठा रहूँ, चाहे मैं घर में हॉस्टल बैठा रहूँ, चाहे मैं देखता था अपने साथ लड़कों को पढ़ने वाले ऐसा पढ़ रहे थे कि भाई उन्हें उन्हें कुछ खबर ही नहीं है, और जो यकियां लगाने वाले थे वो वो करते थे, तो उससे यूनिवर्सिटी का कोई लेना देना नहीं था।
स्टॉप दिस बुलशिट,
<laughs> ओ भाई क्या हो गया, आपको ना मंजूर है तो आप मत पढ़ाना अपने बच्चों को, कल को माशाल्लाह से वो बड़े होंगे, तो आप उनको ऐसा करना घर बैठाना और अपने यूट्यूब पे जो फ्री कोर्सें अपलोड किए हैं वो करवा देना।
बेवकूफ, मुझे नामंजूर है।
थर्टी फर्स्ट डे पे तो वो वैसे ही, इकतीसवें दिन तो वो वैसे ही एक डॉक्टर से ज़्यादा कमा रहे होंगे।
और जिन्होंने ली भी है ना उनको कौन, लाइक I said, कौन हायर कर, कौन मरे जा रहा है कि भाई मेरा कारोबार नहीं चलना।
कौन मरे जा रहा है, किसका कारोबार नहीं चलना।
आपके कोर्से वाले बच्चे को नहीं रखेगा तो <laughs> उस केस में भी किसी के कारोबार में कोई फर्क नहीं पड़ रहा।
यहाँ पे ये स्कैंडल वाला डालना ना, तो फिर यहाँ pakistan में देखना जॉब्स के पीछे क्या कर रहा है, क्या कर रही है अवाम आपकी बेटियों के साथ।
और ये जो बात की है ये बिल्कुल ठीक बात है, और ये तो एज ए सोसाइटी हमारी बेगैरती है। अब यही तो है ना कि बेसिकली हमने इतना डोमिनेट किया हुआ है कि हमने उस जेंडर को वैसे ही दबा दिया है। हम क्या करते हैं, लालच देते हैं, जॉब्स का लालच दे दिया और कहीं बुला के, इस तरह के बहुत सारे इंसिडेंट्स होते हैं। आपको वीडियो बनानी चाहिए थी यहाँ पे इस टॉपिक के ऊपर कि भाई बगैर तो अपने आप को कंट्रोल करो, यूनिवर्सिटी पढ़ने जाते हो, पढ़ो वहां पे जाके, किसी की बेटी पे ना शुरू हो जाओ। ये वीडियो बनानी चाहिए थी, बजाय इसके बेटी को ही ना भेजो, बजाय इसके कि आप यहाँ पे बैठ के आपने आपको बड़ा भाई बड़ा भाई कहते हो ना आप बार बार, तो आप बैठ के समझाओ कि भाई आप यूनिवर्सिटी पढ़ने जाते हो, अगर आप बाहर निकलते हो तो कोई लड़की है तो उसको उसको कैसे ट्रीट करना है, आप कहीं पे काम करते हो, जॉब करते हो, तो आपके साथ अगर कहीं लड़कियां भी काम करती हैं तो आपको उनको कैसे ट्रीट करना है, आप ये सिखाओ उनको। दूसरी एक चीज ये भी है कि हम जैसे कहते हैं कि यार आप मतलब लड़कों को पैसों में तोला जाता, मतलब पैसों से जज किया जाता है कि अगर कोई ज्यादा कमाता है कोई कम कमाता है। उसी तरीके से अगर हम azad भाई को देखें तो azad भाई को भी यही लगता है कि अगर कोई पैसे कमा रहा है तो वो मर्द है, अगर कोई नहीं पैसे कमा रहा है तो वो भी ना मर्द है, <laughs> ठीक है। नौ महीने पहले अकॉर्डिंग टू azad भाई pakistan के जो मर्द थे ना वो कमजोर थे, कमजोर मर्द थे वो। नौ महीने के बाद वो ना मर्द हो गए। <laughs> तो खैर वीडियो में काफ़ी इधर उधर की बातें होगी, वीडियो को समराइज कर लेते हैं। azad भाई ने जो बातें की उनमें से मैं मैं azad भाई की टू बी ऑनेस्ट बात समझ गया हूँ, पॉइंट समझ गया हूँ। पॉइंट जो वो रखना चाह रहे थे वो ठीक था, वो पॉइंट बिल्कुल ठीक था, लेकिन जिस तरीके से उन्होंने रख दिया वो इंतहाई गलत था। मैं बिल्कुल इस चीज़ से एग्री करता हूँ कि यूनिवर्सिटीज़ में इस तरह की हरकतें होती हैं, उल्टी पुल्टी गलत हरकतें होती हैं, लेकिन आप उसका जिम्मेदार, यूनिवर्सिटीज़ की भी जिम्मेदारी बनती है कि वो देखें कि भाई क्या हो रहा है। माँ बाप की जिम्मेदारी बनती है कि वो उन पर थोड़ा चेक एंड बैलेंस रखें। एज अ सोसाइटी हर बंदे को अपना अपना पार्ट प्ले करना है, अगर नहीं करोगे तो यही होगा, फिर नाम का इस्लामी जमहूरिया pakistan बचेगा। वैसे बहुत सारी बातें की जा सकती हैं, वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दो, कमेंट सेक्शन में आप लोग भी खुल के अपने ओपिनियंस रख सकते हो। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय।
अच्छा आपका बॉयफ्रेंड है, और ये कुत्ते के बच्चे, इनको हौसला कैसे आया टू से कि आपका बॉयफ्रेंड है।